वीडियो देखने वाले आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। 15 जून की रात को जो चाइना के सैनिक मरे, जी हाँ, जो चाइना के सैनिक मरे, उसका संभवतः पहला प्रूफ मिल गया है। जी हाँ, उसका संभवतः पहला प्रूफ मिल गया है। और क्या जो वीडियो, जो फोटो सर्कुलेट हो रहा है चाइनीज का, जो मरे हुए सोल्जर का, वो सही है? मैं उसके पीछे तर्क दूंगा और मेरे हिसाब से संभवतः ये पिक्चर सही है। जी हाँ, उसके पीछे आखिर हुआ क्या है ये बताता हूं। चाइना के social Media या कहिए चाइनीज ट्विटर, चाइना में ट्विटर नहीं चलता है ये वाला ट्विटर, चाइना का अपना ट्विटर चलता है जिसपे गवर्नमेंट का फुल्ली कंट्रोल होता है। अब मेरे हर एक शब्दों पे आप ध्यान दीजिएगा, जिसपे गवर्नमेंट का पूरा कंट्रोल होता है। गवर्नमेंट के बिना कुछ भी वहां पोस्ट, मतलब कोई भी अनाप शनाप चीजें वहां पोस्ट नहीं हो सकती है और गवर्नमेंट उसको तुरंत खत्म कर देता है अगर कुछ ऐसा हो जाए तो। उसमें ज्यादातर चाइनीज लोग ही सक्रिय हैं उसमें। और उसमें एक कब्र की, जी हाँ, टॉम्बस्टोन की कब्र की, समाधि स्तंभ की, जो भी बोलिए, उसकी पिक्चर वायरल हुई है, फोटो वायरल हुई है। और उस फोटो में चाइनीज सोल्जर का नाम लिखा है, जी हाँ, जो कि 15 जून की रात को मरे हैं, उनकी उम्र लिखा हुआ है और वो कौन से प्रांत से आते हैं, चाइना के कौन से प्रांत से आते हैं, उसका नाम लिखा हुआ है। उसमें उनका नाम है चेन जियोंगोंग, अगर मैं सही प्रोनाउंसिएशन कर रहा हूं तो। और वो फुजियान प्रांत से हैं चाइना के, और उनकी यूनिट का नंबर लिखा हुआ है। जी हाँ, उनके यूनिट का नंबर लिखा हुआ है। और यूनिट, वो यूनिट Galwan valley के आसपास डिप्लॉयड थी। और अब मैं बोलता हूं कि मेरे हिसाब से आखिर इंडियन social Media पे भी ये पूरा सर्कुलेट हो रहा है। अब सच है या गलत है, मैं इसके पीछे आपको बोलता हूं कि मेरे हिसाब से ये सच है। क्यों सच है वो बोलता हूं। सबसे पहली बात तो ये है कि ये चाइनीज ट्विटर के वीवो जिसका नाम है, उस पे ये शेयर हुआ और वहां के Millitary फोरम, उस पे Millitary फोरम है, उस पे शेयर किया गया। और जिस सोल्जर ने उसको शेयर किया, रिपोर्ट ऐसी भी है, जी हाँ, बहुत सारे मीडिया ऑलरेडी इसको कवर कर रही है। जिस सोल्जर ने इसको रिपोर्ट किया उसको चाइनीज ने, चीन की गवर्नमेंट ने जेल में ऑलरेडी डाल दिया है। पहली बात है। दूसरी बात है कि सोल्जर को जेल में क्यों डाला गया? कहीं ना कहीं लोचा था तभी जेल में डाला गया। और चीन की जो गवर्नमेंट है उसकी अभी तक कोई भी रिस्पांस नहीं आया है, लगभग 20 घंटे से ज़्यादा के समय बीत चुके हैं। और इसके पीछे भी एक सबसे बड़ा बात बोलता हूं कि अमेरिका का एम टेलर फ्रेवल, जो कि जाने माने एक्सपर्ट्स हैं फॉरेन रिलेशन में, इंटरनेशनल रिलेशन में, इंटरनेशनल सिक्योरिटी में। जी हाँ, वो लेखक भी हैं, उन्होंने, और चाइनीज, खासकर चाइनीज मामलों के जानकार हैं, उन्होंने भी इसको ट्वीट करके लगभग इसकी पुष्टि कर दी है। और चाइना में तो सब कुछ आप जानते हैं, हालांकि मैं ये भी बोलता हूं कि जो सोल्जर मारे गए वो सोल्जर, रिमेनिंग Chinese soldier है, वो असंतुष्ट है। इसलिए भी असंतुष्ट है क्योंकि हमने तो हमारे 20 सोल्जर शहीद हुए तो हमने तो उनको पूरा सम्मान दिया। जी हाँ, मर गए, हम उनकी जीवन को वापसी नहीं कर सकते, हमारे लिए वो अपना सर्वोच्च शिखर बलिदान दिए, लेकिन हमने पूरी तरह से उनको सम्मान दिया और हमने खुल के बोला कि हमारे 20 सोल्जर अपने जमीन की रक्षा करते हुए शहीद हुए। चाइना ने बोला भी नहीं। और चूंकि चाइना में एक बच्चा है, जी हाँ, एक ही बच्चा है चाइना में अभी, क्योंकि बहुत दिन से वहाँ जनसंख्या कानून लागू है, आप एक ही बच्चा पैदा कर सकते हैं। तो किसी की घर की 19 वर्ष की आयु में बेटा मर गया तो उसकी चिराग बुझ गई, तो वहाँ के लोगों में भी गुस्सा है और पीएलए के इंटरनल में भी गुस्सा है ये सारी बातों को लेके शी जिनपिंग से। शी जिनपिंग अपने आप को छुपाने के लिए सारे हरकतें की है, लेकिन उल्टा पड़ गया था। ये सारी हरकतें चाइनीज पे हुआ है। जी हाँ, ये सारी हरकतें Chinese social Media पे हुआ है। अभी तक हम लोग बहुत सारी रिपोर्ट से कुछ कह रहे हैं कि हमने 40 मारे हैं, जैसे कि इंडियन मीडिया रिपोर्ट ने रिपोर्ट्स की, अमेरिकन ने बोला कि 50 से ऊपर मार दिया India ने चाइनीज को, और चाइनीज के खुद आर्मी के एक्स सोल्जर ने ये बातें बोली कि लगभग 100 से ज्यादा शहीद हुआ है, मरा है चाइना वाला। तो ये सारी बातें हैं और social Media पे सर्कुलेट हो रही है और इंडियन भी सर्कुलेट कर रहे हैं। और मेरे हिसाब से, और मेरे हिसाब से नहीं, जितने भी एक्सपर्ट्स हैं उन, मैं तो छोटा सा हूँ, वो सभी, उन सभी के हिसाब से संभवतः यह पहला है। जी हाँ, पहला स्तंभ है, क्योंकि वो मैंड्रिन में लिखा हुआ है। जी हाँ, मैंड्रिन में लिखा हुआ है। और चाइना से, चाइना में भी कुछ भी सोशल नहीं है, और चाइना में कुछ भी, चलिए सोशल है, चाइना में कुछ भी स्वतंत्र नहीं है, कोई भी मीडिया स्वतंत्र नहीं है। तो बेचारा सोल्जर ने डाला, सोल्जर को जेल हो गई, और चाइनीज गवर्नमेंट से कोई रिपोर्ट्स नहीं आई है, वो खुल के भी कुछ बातें नहीं बोले हैं। अब देखते हैं वो तैयार कर रहे होंगे किस तरह से इसको छुपाना है, ये सारी बातें। तो मेरे हिसाब से ये खबर सही है। हालांकि अभी भी बोलता हूँ कि चाइना में कुछ भी खुल के चाइना इसको एक्सेप्ट नहीं करेगा। अभी तक आप जो भी मेरा वीडियो देख रहे हैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कर लीजिए। जय हिंद।